अप्रैल से होने वाले बड़े बदलाव के बारे में, क्योंकि एक अप्रैल 2023 से सरकार की तरफ से कई बड़े बदलाव किए गए हैं, जिससे आम नागरिकों को बड़ा झटका लगेगा। आपकी जेब पर क्या असर पड़ने वाला है इसके बारे में जानेंगे। आधार कार्ड हो, पैन कार्ड हो, या फिर आपको दैनिक जीवन में कुछ चीजें खरीदनी हो, इन सभी चीजों में बड़े बदलाव किए गए हैं, जिसे जानना बेहद जरूरी है। तो चलिए जान लेते हैं एक अप्रैल से क्या सस्ता होगा, क्या महंगा होगा, और साथ ही बैंक में कितने दिनों तक अवकाश रहेगा, गैस सिलेंडर सस्ता होगा या महंगा, सब कुछ जानेंगे। एक अप्रैल से इन बदलावों के बारे में जानना बेहद जरूरी है, तो चलिए शुरू करते हैं। देश के सभी नागरिक ध्यान दे दें, क्योंकि अप्रैल महीने में नए बदलाव को सरकार द्वारा लागू करने की तैयारी है। ऐसे में ज्यादातर नियमों में सरकार बदलाव करेगी, तो कुछ नियमों में सरकार नए सिरे से शुरुआत करने वाली है। तो जो एक अप्रैल से बदलाव होने वाला है उसकी आप लिस्ट यहाँ पे देख सकते हैं। अप्रैल महीने में गैस सिलेंडर के नए रेट लागू होने वाले हैं, यानी अगर आप अप्रैल महीने में गैस सिलेंडर बुक करेंगे तो आपको हो सकता है कि ये महंगा मिले। इसका कारण ये है कि मार्च महीने में भी गैस सिलेंडर को महंगा किया गया था, इसमें बदलाव हो गया था। आपको बता दें कॉमर्शियल गैस सिलेंडर लगभग साढ़े तीन सौ रुपए तक महंगा हुआ था। वहीं घरेलू गैस सिलेंडर के रेट में भी बदलाव कर दिया गया था। यानी अभी भी आपके पास समय है, गैस सिलेंडर खरीदना चाहते हैं तो खरीद लीजिए, चाहे घरेलू हो या कॉमर्शियल, क्योंकि इसमें महंगाई हो सकती है, इसके रेट में बढ़ोतरी की जा सकती है। फिलहाल आपको बता दें इसका रोज नया रेट आता है। हालांकि आपको बता दें एक अप्रैल से बताया जा रहा है कि डीजल और पेट्रोल सस्ता हो सकता है। वहीं अप्रैल 2023 में कुल 15 दिनों तक बैंक बंद रहेंगे। बैंक धारकों के लिए बड़ी खुशखबरी है, अगर आप बैंक में कर्मचारी हैं तो आप जान लीजिए कि आपको 15 दिनों तक अवकाश मिलने वाला है। हालांकि आपको बता दें ये सभी राज्यों के हिसाब से अलग अलग छुट्टियां हैं, यानी कुल राज्यों की छुट्टियां मिलाकर ये बताई जा रही हैं, जिसमें सेकंड सैटरडे और लास्ट संडे वगैरह भी है। कुल मिलाकर अगर आप अप्रैल महीने में कोई बैंक का काम करने जा रहे हैं तो उसमें सावधानी बरतें, क्योंकि पंद्रह दिनों तक बैंक बंद रहेगा। ऐसे में आप अपना जरूरी काम इन दिनों से पहले ही निपटा लें। वहीं इकतीस मार्च से पहले अगर आपने पैन को आधार से लिंक नहीं किया तो आपका पैन कार्ड रद्द हो जाएगा, निष्क्रिय कर दिया जाएगा। वहीं एक अप्रैल 2023 से सिर्फ छह डिजिट वाले हॉलमार्क ज्वेलरी बिक पाएंगे, यानी कि जो ज्वेलरी वगैरह आप लेते हैं उसमें तीन या चार डिजिट होती है, लेकिन अब छह डिजिट वाला हॉलमार्क का ज्वेलरी ही बिक पाएगा। ऐसे में जो ज्वेलरी का काम कर रहे हैं उनमें हड़कंप मचा हुआ है। हालांकि आपको बता दें अगर आप सोना वगैरह खरीदने जाएंगे तो अब ये छह डिजिट वाला हॉलमार्क देख कर ही खरीदें। जी दोस्तों, एक अप्रैल से महिंद्रा की मराज हुई या अल्दुरस जी फोर हुआ या के you we hundred कारों को भी शोरूम से हटा दिया जाएगा। इसका कारण सरकार ने बड़े बदलाव के कारण किया है। तो बजट पेश होने के बाद एक अप्रैल से क्या सस्ता क्या महंगा होगा आप यहाँ पे देख लीजिए। फाइनेंशियल टैक्स के बारे में भी बड़ा अपडेट आ गया है। आम बजट 2023 अब अप्रैल में लागू होगा पहली तारीख से। ऐसे में जो चीजें आपको सस्ती मिलेंगी, जो चीजें महंगी होगी, उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। इससे पहले ही आप खरीद लीजिए अगर खरीदना चाहते हैं तो। दरअसल आपको बता दें एक अप्रैल से आप एलईडी टीवी, कपड़ा, मोबाइल फोन या खिलौना या मोबाइल या कैमरे का लेंस वगैरह खरीदना चाहते हैं तो ये आपको बेहद सस्ता मिलेगा। वहीं साइकिल की खरीदारी भी सस्ती हो जाएगी। सरकार ने इन सभी प्रोडक्ट पर लगने वाली कस्टम ड्यूटी को घटा दिया है। इसके चलते आम जनता को अब ये सस्ते में मिलेगा। आपको बता दें इसमें कस्टम ड्यूटी पांच परसेंट लगती थी, जिसे घटाकर ढाई परसेंट कर दिया गया है। यानी चाहे एलईडी टीवी, कपड़ा, मोबाइल फोन वगैरह खरीदना चाहते हैं या कोई भी बच्चों का खिलौना खरीदना चाहते हैं तो ये सभी चीजें अब आपको सस्ती मिलेगी। एक अप्रैल से ये सारी चीजें महंगी हो जाएंगी। अगर आप सिगरेट, शराब वगैरह पीते हैं तो ये आप थोड़ा सा अलर्ट हो जाइए, क्योंकि एक अप्रैल से इनमें भारी बढ़ोतरी होने वाली है।
आपको बता दें, सोना, प्लेटिनम, विदेशी किचन की चिमनी, एक्सरे मशीन, ये सभी चीज़ें भी महंगी हो जाएंगी। वहीं आयात होने वाले चांदी के सामान भी महंगे हो जाएंगे। आपको बता दें, ज़्यादा पैसा इसके लिए खर्च करना होगा। जहां सिगरेट पर कस्टम ड्यूटी 16 परसेंट बढ़ा दी गई है, यानी अगर आप शराब, सिगरेट या फिर तंबाकू वगैरह खाते हैं, पीते हैं, ऐसे में ये सभी चीज़ें महंगी होने वाली हैं। वही नए फाइनेंशियल ईयर में बदल जाएगा टैक्स का स्लैब। आपको बता दें दोस्तों, सात लाख रुपए तक की आय पर कोई भी टैक्स नहीं लगेगा। हालांकि यह छूट नई टैक्स पॉलिसी के तहत मिलेगा। अभी टैक्स भरने के लिए दो विकल्प मौजूद हैं, यानी इन चीज़ों में बदलाव होगा। कुछ चीज़ें सस्ती हो रही हैं, कुछ चीज़ें महंगी हो रही हैं। अगर आप चाहते हैं डिटेल में वीडियो तो वो भी बना दिया जाएगा। सो दोस्तों, ये कुछ अपडेट था जो आपके साथ शेयर किया गया है। I hope आपको ये पसंद आया होगा। ऐसी जानकारी अपडेट के लिए आप हमारे साथ जुड़े, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नए अपडेट में नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।